हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel digital study one में। दोस्तों, इस वीडियो में हम प्रतिशत निकालना सीखने वाले हैं। क्या निकालना सीखने वाले हैं? प्रतिशत निकालना सीखने वाले हैं। इस वीडियो में प्रतिशत निकालना आपको बहुत ही आसान भाषा में सिखाने वाले हैं और बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगा। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लेते हो तो आप प्रतिशत निकालना सात जन्म तक नहीं भूल पाओगे, ठीक है ना। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, समझते हैं कि ये प्रतिशत जो लिखा है, ये प्रतिशत होता क्या है, प्रतिशत का मतलब क्या होता है। तो जैसे ही प्रतिशत को हम तोड़ते हैं ना बाबू, तो तोड़ेंगे तो देखिएगा क्या होता है। तोड़ेंगे तो ये प्रतिशत जो होगा वो दो भागों में बढ़ जाएगा। सबसे पहला भाग जो होगा वो हो जाएगा आपका प्रति, और दूसरा भाग जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा शत। प्रति और शत, ठीक है ना, इसको समझिए ध्यान से। प्रति मतलब होता है प्रत्येक, प्रत्येक होता है, और शत मतलब जो होता है सौ होता है। यानी कि किसी भी वस्तु का, कोई सा भी आपका वस्तु हो, उसका प्रत्येक सौवा भाग जो होता है ना, वही आपका प्रतिशत कहलाता है। ठीक, इतना समझ गए ना, यही चीज़ आपको प्रतिशत का मीनिंग बताता है। ठीक, चलिए इतना समझ गए। उसके बाद आइए आपको बताते हैं कि प्रतिशत से रिलेटेड कुछ और आगे थोड़ी जानकारी दे देते हैं। तो देखिए, जब भी आपको प्रतिशत में किसी भी चीज़ को बदलना है, किसी भी डिजिट को आपको प्रतिशत में बदलना है, तो आपको करना क्या है कि आपको उस समय सौ से आपको मल्टीप्लाई करना होगा। जब भी किसी भी अंक को, कोई भी अंक दिया होगा, अगर उसको आपको प्रतिशत में बदलना है तो आपको सौ से मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है ना। और प्रतिशत दिया होगा और प्रतिशत आपको हटाना है, जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ दे दिया है दस परसेंट, और दस परसेंट का ये जो आपका परसेंट है, परसेंट हटाकर इसको सिंपल डिजिट में लाना है, तो आपको करना क्या होगा कि सौ से आपको डिवाइड करना होगा। सौ से क्या करना होगा, डिवाइड करना होगा। इतनी चीज़ें आप अभी के अभी समझ लीजिए, ठीक है ना। देखिए, जब भी आपको प्रतिशत में बदलना है तो आपको सौ से गुणा करना होगा, और जब भी प्रतिशत को हटाना है तो आपको सौ से भाग करना होगा। बस इतनी चीज़ें आप अभी के अभी समझ लीजिए। उसके बाद आइए हम क्वेश्चन देखते हैं कि किसी भी अंक को कोई भी आपका पूछा जाएगा कि इसका प्र, इसको प्रतिशत में बदलिए, इसको भिन्न में बदलिए, या फिर आपसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि देखिए ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मान लीजिए कि आपका यहाँ पर दे दिया गया कि बीस किलो बीस किलो आपके पास आटा है, आटा है ना, उसका आपको पूछ दिया जाएगा कि इसका आपको निकालना है दस परसेंट, इसका दस परसेंट निकालिए कि कितना होगा, ठीक है ना। ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो बीस किलो का दस परसेंट आपको पूछ देगा निकालने के लिए। तो ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे, तो आइए बहुत ही आसान तरीके से समझते हैं, ठीक ना। चलिए देखिए, यहाँ पर पूछा गया है कि 20 किलो का आपको 10 परसेंट निकालना है, तो ऐसे लिखिएगा 20 का बीस का दस परसेंट लिख दिया ना, बीस का दस परसेंट। उसके बाद क्या करेंगे बाबू, देखिए बीस लिख देंगे और गुणे दस लिख देंगे, ठीक है ना, इतना लिख देंगे। उसके बाद ये percentage हटाना है ना, percentage हटाना है तो आपको करना क्या है कि सौ से भाग कर देना है। आइए सौ से हमने डिवाइड कर दिया। उसके बाद देखिए दो जीरो से एक जीरो से एक जीरो कट गया, फिर ये एक जीरो से एक जीरो ये कट गया। देखिए समझिए ध्यान से, एक जीरो से ये एक जीरो खत्म हो गया, एक जीरो से ये एक जीरो खत्म हो गया, यानी कि यहाँ पर ऊपर क्या बचा, दो बचा, और दो में एक से गुणा कर देंगे, यानी कि आपका कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, दो हो जाएगा। और यहाँ पर केजी में दिया है तो ये केजी हो जाएगा। तो आपका 20 किलो का 10 परसेंट जो होगा वो 2 किलो होगा। बस यही चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। कोई भी चीज़ें दी जाएगी, मान लीजिए कि आपके पास यहाँ पर दे दिया जाएगा कि आपको यहाँ पर क्वेश्चन दूसरा बता देते हैं कि आपको दे दिया जाए कि, कि आपके पास पचास रुपये हैं, कितने रुपए हैं, पचास रुपये। इसका आपको निकालना होगा तीस परसेंट, पचास रुपये का तीस परसेंट निकालना होगा कि कितना होगा। तो देखिए आप लिखेंगे कि पचास का, पचास का तीस परसेंट, कितना परसेंट, तीस परसेंट। उसके बाद लिखेंगे, आगे लिखेंगे हल कि पचास गुणे यानी कि मल्टीप्लाई तीस, और प्रतिशत हटाने के लिए हम क्या करेंगे, हम सौ से इसको भाग कर देंगे। तो सौ से जैसे ही भाग करेंगे तो एक जीरो से ये एक जीरो खत्म हो गया, फिर ये एक जीरो से एक जीरो ये खत्म हो गया। उसके बाद देखिए पाँच में तीन से गुणा करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह रुपये आपके हो जाएंगे पचास रुपये का तीस प्रतिशत। यही आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप इस लेवल से बहुत सारे क्वेश्चन कर ले जाएंगे, ये मुझे विश्वास है। उसके बाद एक ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आइए आपको बताते हैं। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपसे पूछे जाएंगे कि प्रतिशत को, किसको, प्रतिशत जो आपका दिया रहेगा, प्रतिशत को, प्रतिशत को आपको भिन्न में बदलने के लिए पूछा जाएगा, भिन्न में बदलने के लिए, और भिन्न को एक बार प्रतिशत में बदलने के लिए पूछा जाए जाएगा। तो देखिए प्रतिशत को भिन्न में बदलने के लिए सबसे पहले कोई सा भी प्रतिशत का एक क्वेश्चन लिख लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर तीस प्रतिशत है, तीस प्रतिशत यहाँ पर दिया गया है, इसको बदलना है किसमें भाई, तो भिन्न में बदलना है। तो आइए इसको भिन्न में बदलते हैं कि इसको कैसे भिन्न में बदलना है। तो देखिए जब भी प्रतिशत को आपको भिन्न में बदलने को कहे तो मैंने पहले ही बताया कि आपको करना क्या है कि एक बटे सौ से गुणा कर देना है, यानी कि सौ से आपको भाग कर देना है, ठीक। इसका कहने का मतलब ये हुआ। तो देखिए एक बटे सौ से गुणा करेंगे तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर दिया है तीस ना, तो तीस लिख देंगे, उसके बाद मल्टीप्लाई एक बटे सौ, एक बटे सौ, इतना हो गया। देखिए अब क्या होगा कि ये एक जीरो से एक जीरो खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद तीन एकम तीन बटे दस दिया है, यानी कि तीन बटे दस ये आपका आंसर हो जाएगा। यही आपका प्रतिशत को भिन्न में बदल दिया गया। अच्छा अभी नहीं समझ में आया, एक और क्वेश्चन देख लीजिए भाई, अभी समझ में नहीं आया फिर कंफर्म समझा दूंगा। जैसे कि यहाँ पर साठ, चलिए पचहत्तर परसेंट दिया है, पचहत्तर परसेंट दिया है और इसको पूछ रहा है कि आपको किस में बदलना है, तो भिन्न में बदलना है। तो मैंने पहले ही बता दिया कि आपको करना क्या है कि जैसे ही पूछे आपको भिन्न में बदलने के लिए, तो आपको करना क्या है कि एक बटे सौ से गुणा कर देना है। तो पचहत्तर और एक बटे सौ से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो देखिए यहाँ से आप करिए क्या कि इसको पाँच से कटाइए, पाँच एकम पाँच, दो बचा पाँच पचे पच्चीस, पंद्रह पंजे पचहत्तर होता है, और पाँच दूनी का कितना हो जाएगा दस, और ये जीरो है तो फिर जीरो उतर जाएगा, यानी कि बीस पंजे सौ होता है। फिर पाँच से कटाइएगा तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच चौकू बीस, यानी कि आपका ये कितना आ जाएगा, ऊपर बच जाएगा तीन और नीचे बच जाएगा चार। बस ये भिन्न में बदल गया ना। ऐसे ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन होते हैं। देखिए ये प्रतिशत को भिन्न में बदलना सिखा दिया। अब पूछेगा क्वेश्चन कैसे कि भिन्न को भाई प्रतिशत में बदलकर आप हमको बताइए, तो भिन्न को प्रतिशत में कैसे बदलते हैं इसको भी समझ। देखिए आपसे पूछा जाएगा कि भिन्न को आपको बदलना है प्रतिशत में, किसमें बदलना है, प्रतिशत में बदलना है।
समझ लेते हैं।
तो आइए इसको सॉल्व करते हैं कि इसको कैसे हम हल करेंगे। तो देखिए आपको यहाँ पर एक भिन्न दे दिया गया होगा, जैसे हम भिन्न लिख रहे हैं पाँच बटे पच्चीस, इसको आपको बदलना है प्रतिशत में। तो देखो बाबू, जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया कि कैसे आपको भिन्न को प्रतिशत में बदलना है। जब भी आपको भिन्न को प्रतिशत में बदलना है उसके लिए आपको करना क्या है कि सौ से मल्टीप्लाई कर देना है, यानी कि सौ से गुणा कर देना है। तो आइए देखते हैं इसको सौ से अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बदल जाएगा। तो देखिए, तो देखिए तो देखिए इसको तो देखिए इसको सौ से मल्टीप्लाई करते हैं, तो यहाँ पर हम मल्टीप्लाई कर देंगे कितने से, सौ से। तो देखिए ये इसको कटाएंगे, पाँच पच्चे पच्चीस और पाँच दूनी का दस और एक जीरो, फिर पाँच चौका बीस हो गया ना। अब देखिए यहाँ पर चार पाँच कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, यानी कि आपका ये कितना हो जाएगा, बीस परसेंट में आ जाएगा। किसमें आ जाएगा, परसेंट में आ जाएगा। देखिए नहीं समझ में आया, फिर एक और क्वेश्चन समझिए, जब तक नहीं समझ में आएगा तब तक समझाते रहेंगे। पंद्रह है ना, पंद्रह बट्टा में नीचे है कितना आपका हो जाएगा, नीचे मान लीजिए कि पचास है, ठीक पचास है। तो इसको आपको बदलना है किसमें, प्रतिशत यानी कि percentage में बदलना है। तो इसको करना क्या है कि आपको मल्टीप्लाई कर देना है। कितने से हमने बताया सौ से मल्टीप्लाई करने के लिए, तो यानी कि हंड्रेड से आपको मल्टीप्लाई कर देना है। तो आइए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। उसके बाद देखिए जैसे ही हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया तो अब देखिए क्या हुआ कि अब इसको कटाएंगे, यानी कि जो भी कटने वाला होता है उसको कटा लेंगे। एक जीरो से एक जीरो ख़त्म हो जाएगा और पाँच से कटाएंगे तो पाँच दूना का कितना होता है, दस हो जाता है। चलिए आप गुणा कर दीजिए कि पंद्रह दूना का कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, यानी कि फिफ्टीन टू जा कितना होता है, थर्टी होता है। और बाद में किस चिन्ह लगा देंगे, percentage का चिन्ह लगा देंगे। यही आपका जो चिन्ह होता है ये आपका percentage का होता है, ठीक है ना। तो देखिए हमने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको percentage आपको क्लियर करा दिया। क्या क्या क्लियर करा दिया, percentage. जितने भी percentage के सवाल होते हैं और जितने भी आपके percentage के कॉन्सेप्ट हैं, कॉन्सेप्ट आपको ए टू जेड क्लियर करा दिया, ठीक है ना, बहुत ही आसान तरीके से। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही छोटे-छोटे बच्चे जितने भी हैं इस चैनल से जुड़ जाइएगा, क्योंकि आप सबकी बहुत अच्छी तैयारी इस चैनल पर कराई जाती है। तो उसके लिए करना क्या है कि आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, वीडियो को लाइक कर देना है और एक बेल आइकन आता है सब्सक्राइब करने के बाद उसको दबा देना है ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके, ठीक है ना, ताकि कोई सा भी नोटिफिकेशन आपके यहाँ पहुँच जाए, ठीक है ना बच्चों। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब रखना है, आपको इस पर पढ़ाई बहुत अच्छी तरीके से बेहतरीन तरीके से कराई जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।